Hello my dear friends, आपका एक बार फिर से welcome है MALIK STUDY HUB में। I hope आप सब स्वस्थ हैं, मस्त हैं और पढ़ाई में व्यस्त हैं। आज हम प्रॉफिट लॉस का पार्ट फाइव करेंगे कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के साथ जो सीजीएल और CHSL में जो रिपीट हुए हैं बार बार। तो बिना देर किए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन।
ये रहा पहला question. The cost of an instrument is thirty rupees to get a total profit of fifty percent of the cost of that equipment the shopkeeper sell the equipment for. कहा गया है कि एक इक्विपमेंट इंस्ट्रूमेंट है जिसकी कीमत तीस रुपये है, दुकानदार उसे पचास परसेंट प्रॉफिट में बेचना बेच, बेचता है उसके कॉस्ट प्राइस से, तो उसका सेलिंग प्राइस पूछा गया है कितना है। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। हमें कॉस्ट प्राइस दे रखा है थर्टी रुपीज़, ठीक, और कहा गया है उस पर पचास परसेंट प्रॉफिट, तो थर्टी का फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट ये हो गया फाइव थ्री फ़िफ्टीन, पंद्रह रुपये उस पर प्रॉफिट कमाना है। और उसका सेलिंग प्राइस पूछा गया है, तो सेलिंग प्राइस होता है कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट, तो thirty plus fifteen is equals to forty rupees, forty five rupees. Forty five rupees is the cost price of that equipment. पैंतालीस रुपये इसका कॉस्ट सेलिंग प्राइस होगा जब वो पचास परसेंट प्रॉफिट पर बेचेगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा next question. Three boxes containing twenty five packets with ten pencil sold for रुपये eight thousand six hundred twenty five. If the profit is fifteen percent then their cost price is. कहा गया है तीन बॉक्स हैं जिसमें तीन बॉक्स हैं जिसमें पच्चीस पैकेट्स हैं, दस पेंसिलों के साथ उसका सेल सोल्ड करता है आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये में, जिस पर पंद्रह परसेंट का वो प्रॉफिट कमाता है। तो कॉस्ट प्राइस पूछा गया है। पंद्रह परसेंट का फ्रैक्शन होता है तीन बटे बीस, तो बीस अगर कॉस्ट प्राइस है तो उस पर तीन का प्रॉफिट, तो तेईस सेलिंग प्राइस हो जाएगा। ये कॉस्ट प्राइस और ये सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस हमें दे रखा है eight thousand six hundred twenty five, तेईस बराबर है आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये के। तो जब हम तेईस बराबर है आठ हज़ार छः सौ पच्चीस के, हमें निकालना किसकी वैल्यू है, कॉस्ट प्राइस निकालना, तो कॉस्ट प्राइस ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी निकालना है हमें, तो आठ हज़ार छः सौ पच्चीस को हम तेईस से डिवाइड कर देंगे और बीस की वैल्यू निकाल लेंगे, तो ये चला जाएगा तेईस तिया तीन सौ पचहत्तर इंटू बीस, तो यह आ जाएगा पचहत्तर सौ। तो इन पेंसिलों के बॉक्स का जो कॉस्ट प्राइस है वो seven thousand five hundred rupees है। I hope आप सबके समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा next question. Shashi sell two articles for रुपये five thousand each with no loss and no profit in overall transaction. If one article sold for sold at sixteen is to two by three percentage loss, then the other is sold at a profit of.
शशि ने दो आर्टिकल पाँच हज़ार रुपये का एक, दोनों पाँच पाँच हज़ार रुपये के बेचे, किसी पर ना तो लॉस, उसमें दोनों ना तो लॉस हुआ और ना ही प्रॉफिट हुआ पूरे ओवरऑल ट्रांजैक्शन में। यदि उसने एक को बेचा हो सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत के लॉस पर, तो दूसरा कितने परसेंट प्रॉफिट पर बेचा हो। तो sixteen is to one by three का जो फ्रैक्शन होता है वो वन बाई सिक्स होता है, ठीक। तो अगर कोई चीज़ सिक्स, सिक्स की है, सिक्स की है तो एक पहली वाले पे उसने लॉस कमाया तो फाइव पाँच रुपये की बेची होगी, ठीक। ये कॉस्ट प्राइस, ये सेलिंग प्राइस। अब कहा गया है दोनों का सेलिंग प्राइस जो है वो सेम है, तो अगर ये पाँच है तो दूसरे वाले फर्स्ट वाला है ये और ये सेकंड वाला है। अगर दूसरे पहले का पाँच है तो दूसरे का भी पाँच होगा, और अगर इस पर एक, एक का प्रॉफिट कमाया है तो इस दूसरे वाले पे एक का लॉस होगा, हुआ होगा। कहा गया है ना, ना तो लॉस हुआ है ना ही प्रॉफिट हुआ, तो इधर एक का प्रॉफिट कमा लिया है तो इधर एक का लॉस करना पड़ेगा, तो मतलब कि ये चार का ख़रीदा होगा। तो इस पे कितने का प्रॉफिट हुआ है, तो इस पे होगा हमें चार, एक का प्रॉफिट हुआ, कॉस्ट प्राइस चार है इंटू हंड्रेड, तो ये इसको सॉल्व करेंगे, आंसर is twenty five percent. तो दूसरे वाले पे ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ था, ठीक। आइए एक बार फिर से बताते हैं। जो कहा गया था सोलह सही दो बटे तीन पे प्रतिशत के लॉस पे पहल, पहली वाली चीज़ बेची गई, ठीक। अब जो, जो दूसरा वाला पूछा गया है, अगर दोनों पाँच पाँच हज़ार रुपये के बेचे हों और किस पूरे ट्रांजैक्शन में ना तो लॉस हुआ हो ना ही प्रॉफिट हुआ हो, तो पहले वाले में लॉस हुआ है तो छः की चीज़ एक का लॉस तो पाँच की बेची गई, ठीक। अब बोला गया है दोनों जो है वो दोनों का सेलिंग प्राइस बराबर है, तो ये पाँच में बेची होगी तो ये भी पाँच में बेची होगी। जब यहाँ पर एक का प्रॉफिट, एक का लॉस हो गया है, यहाँ पर ये यहाँ माइनस वन है, यहाँ पर एक का लॉस हुआ है तो यहाँ पर एक का प्रॉफिट करना पड़ेगा, ठीक। तो प्रॉफिट हुआ कितने का, एक का। कॉस्ट प्राइस कितनी है, कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट नापते हैं तो कॉस्ट प्राइस है कितनी, चार की, तो एक बटे चार into hundred twenty five percent. तो सेकंड वाला आर्टिकल ट्वेंटी फाइव परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा next question. A car was sold at a loss of eighteen eighteen percent, there would have been a profit of fifteen percent if the, uh, if the car had been sold rupees ninety nine thousand more. At what price the car should be sold to make a profit of ten percent. कहा गया है एक कार बेची वो जो अट्ठारह परसेंट लॉस पर बेची, अगर उसे निन्यानवे हज़ार, निन्यानवे हज़ार रुपये ज़्यादा में बेची होती तो पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होता, ठीक। तो का पूछा गया है उसका कॉस्ट, उसका सेलिंग प्राइस क्या होगा जब वो दस परसेंट प्रॉफिट पर बेची जाए। इसके तरीके के क्वेश्चन हमने कल भी किए थे, तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। एक मान लीजिए हंड्रेड कॉस्ट प्राइस है उसकी, तो पहली बार में उसको कितने पर बेचा, एटीन परसेंट लॉस पर बेचा, तो ये आ गया हमारा तो ये हमें एट्टी टू में बेची होगी, ठीक, पहली बार में। अब अगर उसे निन्यानवे हज़ार रुपये ज़्यादा में बेचता तो उसे पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होता, तो मतलब कितने में बेचता वो, एक सौ पंद्रह रुपये में बेचता। तो ये है कितने का डिफरेंस यहाँ पर, यहाँ पर है तैंतीस परसेंट का डिफरेंस। तैंतीस परसेंट है क्वेश्चन के हिसाब से निन्यानवे हज़ार है। अगर वो तैंतीस परसेंट ज़्यादा में बेचता मतलब और रुपए में निन्यानवे हज़ार रुपये ज़्यादा में बेचता, निन्यानवे हज़ार रुपये ज़्यादा में बेचता तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा तीस हज़ार, तीन हज़ार के बराबर, तो एक बराबर आ जाएगा तीन हज़ार के। कॉस्ट प्राइस कितनी आ गई, कॉस्ट प्राइस आ गई हमारी हंड्रेड। कॉस्ट प्राइस है कितनी, हंड्रेड, तो इसकी हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे इंटू हंड्रेड, तो ये आ जाएगा तीन लाख, ठीक, तीन लाख उसका जो है वो कॉस्ट प्राइस है। अब उसे कहा गया है टेन परसेंट प्रॉफिट पे बेचे, तो टेन परसेंट इसका कितना होगा, टेन परसेंट इसका होगा तीन हज़ार, तो ये बेचेगा तीन लाख, तो ये बेचेगा तीन लाख तीन हज़ार रुपये की, तीन लाख तीन हज़ार रुपये की बेचेगा, तब उसे टेन परसेंट का प्रॉफिट होगा। I hope आप सबके क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जी this is the next question. कहा गया the selling price of a book including the sale tax is रुपये nine hundred fifty six point thirty four. The rate of sales tax is hundred percent. If the shopkeeper has made a profit of fifteen percent then the cost price of the book. कहा गया है जो सेलिंग प्राइस है एक बुक का वो नौ सौ छप्पन रुपये चौंतीस पैसे है सेल टैक्स मिला के, और सेल टैक्स दस पर सेल टैक्स का रेट जो है वो टेन परसेंट है। यदि उस शॉपकीपर ने उस पर पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट भी कमाया हो तो उसका कॉस्ट प्राइस क्या रहा होगा उस बुक का। तो कॉस्ट प्राइस हम मान लेते हैं एक्स, कॉस्ट प्राइस का दस परसेंट जो है वो कॉस्ट प्राइस का दस परसेंट, दस परसेंट उस पर सेल टैक्स भी लगाए तो दस परसेंट मतलब कि एक सौ दस, एक सौ दस, ठीक, और पंद्रह परसेंट का उसने प्रॉफिट भी कमाया तो एक सौ पंद्रह अपॉन हंड्रेड, तब वो जाके नौ सौ छप्पन रुपये छत्तीस पैसे में बिकी, ठीक। तो ये एक ज़ीरो से ये एक ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, ये बीस बार में, ये तेईस बार में, ठीक। यहाँ पर ये एक दो, एक ज़ीरो से ये एक ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा और एक ज़ीरो से एक ज़ीरो ये कैंसिल। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी seven fifty six, seven fifty six rupees आ जाएगी एक्स, तो seven fifty six cost price होगी इसकी। I hope आप सबके समझ में आ गया। एक, एक और मेथड है इसका करने का, वो रेशियो मेथड से है। मान लीजिए टेन परसेंट को सेल, टेन परसेंट उसका सेल टैक्स है तो दस परसेंट सेल टैक्स है मतलब कि ग्यारह में बेची होगी, ठीक, पहली बार में। और जो दूसरी बार में और पंद्रह परसेंट उस पर प्रॉफिट भी कमाया है तो बीस का ये तेईस, ठीक, पंद्रह परसेंट बराबर होता है तीन बटे बीस उसका फ्रैक्शन होता है, तो बीस की चीज़ तेईस में बेची गई होगी, तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे ये दो सौ और ये तेईस इंटू ग्यारह, ठीक। और इसकी वैल्यू हमें दे रखी nine hundred fifty six point thirty four, तो टू हंड्रेड की वैल्यू निकालेंगे तो टू हंड्रेड बराबर आ जाएगा seven fifty six. Seven fifty six जो है वो इसकी कॉस्ट प्राइस रही होगी एक बुक की, ठीक। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा next question. A dozen pair of gloves worth rupees six hundred are available at a discount of ten percent. Find out how many pairs of gloves can be bought for rupees two seventy. कहा गया है एक दर्जन दस्ताने जो हैं वो छः सौ रुपये के हैं दस परसेंट डिस्काउंट पे, ठीक। Find out how many pairs of gloves can be bought for दो सौ सत्तर। तो ये कहा गया है जो छः सौ रुपये के दस्ताने हैं वो दस परसेंट के डिस्काउंट पे हैं, छः सौ रुपये के हैं वो, ठीक, उस पर दस परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है, मतलब कि नब्बे रुपये में बेच, नब्बे परसेंट में बेचेगा, ठीक, नब्बे परसेंट तो अपन डिवाइड बाई हंड्रेड, तो ये दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कैंसिल, तो ये हमें पड़ रहे हैं नाइन सिक्स फिफ्टी सिक्स, छप्पन पाँच सौ साठ रुपये की जो पाँच सौ साठ रुपये उसका सेलिंग प्राइस है। दस परसेंट जब वो छः सौ रुपये की कोई चीज़ है उस पर दस परसेंट का डिस्काउंट देता है तो वो पाँच सौ साठ रुपये की पड़ती है। अब कहा गया है दो सौ सत्तर रुपये, पाँच सौ साठ रुपये के बारह पेयर हैं, बारह, ठीक, एक दर्जन ग्लव्स में बारह हैं, मतलब कि अब दो सौ सत्तर रुपये में तो दो सौ सत्तर इसके, इसके आधा हुआ, दो सौ सत्तर इसका आधा है, ठीक, डिवाइड बाई टू, तो इसका ये भी डिवाइड बाई टू हो जाएगा, मतलब कि छः सिक्स डज़न पेयर मिलेंगे दो सौ सत्तर रुपये में, तो सिक्स इसका आंसर होगा। I hope आप सबके समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा next question. If the price of six mobile is रुपये fifty one thousand, how many mobiles can be purchase for nine thou ninety three thousand five hundred rupees. कहा गया है अगर छः मोबाइल का जो के सेलिंग प्राइस है वो इक्यावन हज़ार रुपये है, तो तिरानवे हज़ार पाँच सौ रुपये में कितने मोबाइल ख़रीदे जा सकते हैं। तो इक्यानवे हज़ार बराबर है छः के, ठीक, तो इसको हम छः के बराबर हैं, छः बराबर है इक्यानवे हज़ार के, तो जब हम इक्यावन हज़ार को छः से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा आठ हज़ार पाँच सौ। आठ हज़ार पाँच सौ रुपये का एक मोबाइल है, एक मोबाइल की कीमत आठ हज़ार पाँच सौ रुपये है। तो जब हम तिरानवे हज़ार पाँच सौ रुपये में, तिरानवे हज़ार पाँच सौ रुपये में की डिवाइड हम अगर आठ हज़ार पाँच सौ से करते हैं तो दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कैंसिल, ये तिरानवे हज़ार पाँच सौ, सॉरी ये यहाँ पर एक ज़ीरो आएगा, ये आठ हज़ार पाँच सौ है, ये आठ हज़ार पाँच सौ, यहाँ पर एक ज़ीरो बचेगा, ठीक, तो ये आ जाएगा ग्यारह। तो हम तिरानवे हज़ार पाँच सौ में ग्यारह मोबाइल तिरानवे हज़ार पाँच सौ में ग्यारह मोबाइल ख़रीद सकते हैं। ठीक, I hope आप सबके समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा next question. Ravi earn a profit of twenty percent on selling an article at a certain price. If she sell the article for rupee eight more the then she will gain thirty percent. What is the original cost price of sixteen article. ये क्वेश्चन भी पिछले वाला अभी आज भी कराया हमने, जो पीछे क्वेश्चन किया था जो एट्टीन परसेंट प्रॉफिट था और उसको फिफ्टीन परसेंट प्रॉफिट पे बेचता तो उसे निन्यानवे हज़ार रुपये का प्रॉफिट होता। कल भी किए थे तो आज ये भी क्या है, आप लोग इसे करने की कोशिश करिए, फिर मैं सॉल्व कराता हूँ। I hope आप सबने सॉल्व कर लिया होगा। आइए इसे सॉल्व करते हैं। कहा गया है एक रमी पहले ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट कमाती है, मतलब सौ रुपये की कोई चीज़ थी उसको एक सौ बीस रुपये में बेचती है। ठीक, अगर वो आठ रुपये ज़्यादा में बेचती तो उसे तीस परसेंट का प्रॉफिट होता, मतलब कि एक सौ तीस का होता। तो यहाँ पर डिफरेंस कितना है, दस, दस परसेंट का, और रुपये में कितना है, आठ का। तो आप कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस है कितनी, हंड्रेड, तो इसकी टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसकी भी टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कॉस्ट प्राइस आ जाएगी अस्सी। हाँ, एक की अस्सी है। ठीक, अब हमसे पूछा गया है सोलह, सोलह आर्टिकल की, तो इसकी मल्टीप्लाई सोलह से कर देंगे तो सिक्सटीन इंटू एट हो जाता है वन ट्वेंटी एट, और ज़ीरो है यहाँ पर, तो वन ट्वेंटी एट, बारह सौ अस्सी रुपये के सोलह आर्टिकल मिलेंगे की ख़रीदी है, बारह सौ अस्सी रुपये की ख़रीदी है। ठीक, I hope आप सबके समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट। ये रहा next question. The cost price of an article B is रुपये two hundred more than the cost price of article A. B is sold at ten percent profit and A is sold at forty percent loss, and selling price of A and B are in the ratio four ratio eleven. If A sold at twenty percent loss then what will be the selling price of A. कहा गया है जो बी का सेलिंग प्राइस, बी का कॉस्ट प्राइस है वो दो सौ ज़्यादा है ए के, ए के कॉस्ट प्राइस से। ए अगर दस परसेंट प्रॉफिट में बेचता है और बी, ए, बी अगर दस परसेंट प्रॉफिट बेचता है तो ए, और ए चालीस परसेंट लॉस पर बेचता है तो उनका सेलिंग प्राइस का रेशियो फोर रेशियो इलेवन है। If A sold twenty percent loss, अगर यदि ए जो अस्सी परसेंट पे बेचे, मतलब कि बीस परसेंट लॉस पर बेचे, तो उसका सेलिंग प्राइस क्या होगा। आइए इसे सॉल्व करते हैं। क्या कहा गया है, पहले ए कितने परसेंट प्रॉफिट बेचता है, दस परसेंट, मतलब कि ये कॉस्ट प्राइस मान लेते हैं, ये सेलिंग प्राइस, ये ए और ये बी। ए का सेलिंग प्राइस कितना है, दस की चीज़ को टेन परसेंट प्रॉफिट पे बेचता है तो दस की चीज़ ग्यारह पे बेचता है, और बी है ये, बी है बी, तो यहाँ पर बी कर लेते हैं इसको और यहाँ पर ए कर लेते हैं। ठीक, ऊपर वाला बी का दिया गया है, नीचे वाला ए का।
और ए जो है वो चालीस परसेंट लॉस पर बेचता है, तो चालीस परसेंट होता है टू बाय फाइव। तो ठीक, इसमें से और रेशियो कितना दे रखा है, सेलिंग प्राइस ऑफ ए का रेशियो और सेलिंग प्राइस क्वेश्चन में बी का रेशियो दे रखा है चार रेशियो ग्यारह। ठीक, बी का सेलिंग प्राइस कितना है ग्यारह, तो ये तो उसमें हमें ग्यारह दे ही रखा है, इसमें चार से मल्टीप्लाई करेंगे। जब इसमें चार से करेंगे तो इसको सेम बनाने के लिए इसमें तीन से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक, तो, तो करें, जब इधर तीन से करिए तो इससे भी तीन से करेंगे, यहाँ चार से करिए तो इसको भी चार से करेंगे। तो ये कितना आएगा, तीस, ऊपर तीस आ गया, नीचे बीस आ गया, और ये तैंतीस आ गया, और ये बारह आ गया। ठीक, अब इसमें डिफरेंस कितना, ये कॉस्ट प्राइस है, तो कॉस्ट प्राइस में रेशियो के हिसाब से दस का अंतर है, दस का अंतर हमारे और क्वेश्चन में दो सौ के बराबर है, क्वेश्चन में दो सौ के बराबर है, तो एक बराबर आ गया बीस के। और selling price cost price A का कॉस्ट प्राइस कितना है, बीस है, ये है ए का कॉस्ट प्राइस, ए का कॉस्ट प्राइस बीस है, तो एक बराबर बीस के, तो बीस बराबर बीस, बीस इंटू बीस, तो ए का कॉस्ट प्राइस आ गया चार सौ। अब उसे अगर वो और का अब पूछा है क्वेश्चन में, अगर ए बीस परसेंट लॉस पर बेचे तो उसका सेलिंग प्राइस कितना होगा, तो मतलब वो अस्सी परसेंट पे बेचे, सौ की चीज़ अस्सी पर अस्सी पे बेचे, तो ये आ जाएगा आठ सौ बत्तीस, तीन सौ बीस रुपये, तीन सौ बीस रुपये सेलिंग प्राइस होगा जब वो अस्सी परसेंट, बीस परसेंट लॉस पर बेचेगा, मतलब कि अस्सी परसेंट पर बेचेगा। आई होप आप सबके समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर समझ में नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएँ, मैं आपका डाउट ज़रूर सॉल्व करूँगा। ये रहा next question. A person, a person X sells to sari worth रुपये हंड्रेड टू वाई। कहा गया है एक्स ने एक्स ने सौ रुपये की साड़ी वाई को दस परसेंट प्रॉफिट पर बेची, मतलब कि सौ की साड़ी जो थी वो दस परसेंट प्रॉफिट पर बेची, मतलब कि एक सौ दस पर, एक सौ दस रुपये में बेची, दस परसेंट, सौ का दस परसेंट दस ही होता है। अब ये एक्स था, ये वाई, वाई को बेची। अब वाई ने Y sell the same sari to Z at at a loss of ten percent. Y ने दस परसेंट लॉस पर बेची, मतलब कि इसका दस परसेंट ग्यारह होगा, मतलब कि ये एक सौ दस में से ग्यारह माइनस एक तो बचेगा निन्यानवे। ये जेड ने, जेड को निन्यानवे रुपये की पड़ी। और पूछा गया then how much did Z buy that sari, तो यही पूछा गया है। तो जेड को कितने रुपए की पड़ी, जेड ने साड़ी जो है वो निन्यानवे रुपये की खरीदी। आई होप आपके समझ में आ गया होगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सेशन को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। आई होप आप सबको सेशन अच्छा लगा होगा। Thank you very much.